अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं Tasty Life. आज मैं बना रही हूँ chicken korma. सबसे पहले मैंने थ्री मीडियम प्याज को फ्राई कर लिया। इसको मैं गोल्डन ब्राउन होने तक पकाऊंगी। इसको चमचे चलाते रहें ताकि ये कहीं से जल ना जाए। चमचे चलाते रहना है ताकि ये जल ना जाए और अच्छे से फ्राई हो जाए। अब मैं फ्राई हो गई है, इसे निकाल रही हूँ और इसे साइड में रख दूँगी। फिर बाद में इसे चूरा करके मैं डाल दूँगी। अब एक अनदर पैन में इसके अंदर मैंने ऑयल डाला, दो डूंगिया। इसके अंदर मैं चिकन डाल के फ्राई करूँगी जब तक कि ये वाइट होगी, हल्की सी फ्राई होगी। Then इसमें मैं जिंजर गार्लिक पेस्ट डालूँगी एक चमचा। अच्छे से फ्राई करना है ताकि ये इसकी ही ख़त्म हो जाए। अब ये देखें, जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला मैंने एक चमचा, इसको फ्राई कर लूँगी। अब मैं दही लूँगी एक कप, उसको इसमें डाल दिया और फिर इसको चमचे चलाया अच्छे से। याद रखिएगा दही को फेंट लेना है पहले। अब एक पैकेट मैंने चिकन कोरमे का लिया और उसको इसमें डाल दिया। चिकन कोरमे का मसाला होता है, आप वहीं से भी ले सकते हैं। अच्छे से चमचे चला लिया, दही अपना पानी छोड़ेगी, उसमें चिकन गलेगी, फिर अगली बार हम और पानी डाल देंगे। ढकना ढक दिया। ये देखें चिकन थोड़ी थोड़ी गल रही है। पहले मसाला रच बस गया, फिर दही अच्छे से हो गई। अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दूंगी, तकरीबन एक गिलास के मुताबिक, ताकि बोटियाँ अच्छे से गल जाएं। चिकन की बोटियाँ जितनी अच्छे से गली हुई हों या कोई सी भी बोटी हो, आप उसको अच्छे से गला लें। अब मैंने यहाँ चिकन ली हुई है, इसके अंदर एक कप पानी डालूँगी और इसको फिर मैं ढकना ढक के रख दूँगी थोड़ी देर के लिए, तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए ढकना ढक दूँगी। अब ये देखें आपका mazedar chicken korma ऑलमोस्ट रेडी है। अब जो मैंने प्याज को ब्राउन किया था ना, मैंने उसका अच्छे से चूरा कर लिया और वो इसके अंदर डाल दिया।
अब मैं इसके अंदर अच्छे से चमचे चलाऊंगी ताकि प्याज और सालन आपस में मिक्स हो जाएं।
ये देखिए, अब मैंने ढकना ढक दिया, इसको वापस हल्की आंच पे पाँच मिनट के लिए ढक दिया था और अब ये बहुत ही लजीज रेस्टोरेंट जैसा हमारा korma तैयार है। इन द लास्ट मैंने इसके अंदर एक टेबल स्पून जो है केवड़ा डाल दिया था ताकि उससे बहुत अच्छी खुशबू आ जाए, अरोमा इसका एनहेंस हो। अब ये देखिए डिश।